रेल एवं मेट्रो रेल से संबंधित किसी भी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए Railway Life alp चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में Share करना मत भूलिए।
हेलो दोस्त, Railway Group d का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और Medical का हो रहा है प्रोसेस। तो यहाँ medical test का फॉर्मेट क्या होता है, और ये, ये केवल Group d नहीं, एलपी, JE, Technician और कहें ब-, बड़े मामलों में तो medical test for C and D के ऑल पोस्टों के लिए। तो अभी तक आपने बहुत सारे जगहों पे देखा होगा medical test के लिए आपको बताया जाता है सी वन होगा इस post के लिए, सी वन होगा, ये टेस्ट ये होगा, ऐसा होगा, स्टेप बाय स्टेप बता रहे हैं। लेकिन यहाँ हम बात करेंगे अंदर की, किसकी? अंदर की। जब हम टेस्ट देते हैं तो doctor क्या करता है और doctor हमारे रिपोर्ट में क्या लिखता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम जो टेस्ट देते हैं वो हमें नहीं पता होता। जब हमारा रिजल्ट आता है वो डायरेक्ट आपको वेबसाइट पे या आपके तब पता चलती है कि हम फेल हुए या पास हुए। कुछ मेजर कंडीशन में doctor बता देते हैं कि यहाँ प्रॉब्लम हो गया है, आपका ये पॉइंट मजबूत है या कमज़ोर है। तो यहाँ हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे कि क्या है प्रोसेस, समझे किस पॉइंट पे ज़्यादा ध्यान होता है doctor को। तो हर post के लिए अलग-अलग स्पेसिफिकेशन होता है, लेकिन सबसे पहले एक लाइन आपको एक थोड़ी सी पॉइंट दिखा दूं। Doctor का लास्ट रिमार्क ये होता है, ध्यान दीजिएगा, fit, unfit और टेम्पोररी unfit फॉर अकाउंट। ये तीनों में से जिसका आपका साइन लग गया समझिए वही फाइनल है और वही है। बाकी आपके टेस्ट में क्या हुआ है ये नहीं पता, क्योंकि अगर मेजर फेलुअर है तो आपको एकदम बिल्कुल unfit फॉर अकाउंट कर दिया जाएगा, Railway के इस जॉब के लिए आप unfit है। लेकिन 95% केस में fit होता है, चार से पाँच परसेंट, चार से चार point nine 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 percent तक टेम्प्रोरी unfit अकाउंट होता है और जीरो पॉइंट वन या कहें कुछ इसके equivalent fit unfit for account होता है डायरेक्टली, क्योंकि इनको एक चांस टेम्प्रोरी वाला दिया जा सकता है। तो अब इस टेस्ट के लिए हम जानेंगे कि कैसे यहाँ तक fit तक पहुँचने या unfit तक पहुँचने या टेम्प्रोरी unfit तक पहुँचने में क्या-क्या प्रोसेस Railway करता है, उस बात को हम ध्यान से देखेंगे। तो सबसे पहले हम ध्यान से देखने के लिए सीरियल नंबर वन से जाएंगे और इस फॉर्मेट में थोड़ी बहुत वेरिएशन हो सकती है, ध्यान दीजिएगा। ये फॉर्मेट पैरा पाँच सौ पाँच है, पोस्ट, पोस्ट बाय पोस्ट थोड़ी बहुत वेरिएशन हो सकती है। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले यहाँ लिखा हुआ है statement for declaration for given candidate appointment to the gazetted railway service. Railway के गजटेड सर्विस के लिए ये है। इसी तरह नॉन गजटेड सर्विस के लिए सेम पॉइंट होती थी।
जिसको एनेक्सर थ्री के नाम से बोला गया था, और एनेक्सर थ्री अभी डिलीट है, केवल हम टू पे ही इसको बात करेंगे। रेलवे के आप मेडिकल चैप्टर फोर में जाएंगे, फाइव में सॉरी, उसमें एनेक्सर थ्री डिलीट है, तो जिस कारण से हम दो का रेफरेंस ले रहे हैं। दो आपका गजटेड के लिए था और थ्री नॉन गजटेड का था, लेकिन परफॉर्मेंस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों एक ही चीज़ है। तो चलिए हम एनेक्स टू से ही शुरुआत करते हैं, बाकी इधर डिटेल वगैरह वगैरह भरने के लिए है सारा चीज़ें। तो यहाँ पे हम टू से बात करते हैं, एनेक्स टू से पैरा पाँच सौ पाँच का, ये railway medical four F five का पार्ट है और यहाँ आपको दिखाते हैं कैसे है। तो सबसे पहले चलिए report for the medical board on, यहाँ पे आपका नाम होगा। जब रिपोर्ट बनेगी तो यहाँ पे आपका नाम होगा। मैं Railway Life alp अपना चैनल का नाम लिख देता हूँ। अब यहाँ से समझिए, यहाँ से शुरू हुआ है आपका टेस्ट। तो टेस्ट में पहले दो कैटेगरी डिवाइड है रेलवे का। पहला टेस्ट जनरल टेस्ट है, जनरल मेजरमेंट टेस्ट भी कह सकते हैं, जो आपकी शारीरिक बॉडी फंक्शन, यानी जब नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो लिखा हुआ रहेगा fit for all aspect, all aspect से आप फिट होने चाहिए, ये जनरल मेजरमेंट है। दूसरा मेजरमेंट है आई टेस्ट का, बहुत इंपॉर्टेंट होता है आई टेस्ट, यही post में डिफरेंस होता है। जनरल मेजरमेंट लगभग लगभग सबका सेम होता है। आई का फॉर्मेट ए वन से लेके C one, C two, C T three तक होता है अलग अलग पोस्टों के लिए। ए वन आपका जितने भी सिग्नल से रिलेटेड post पे है, ए टू आपका ट्रैफिक से रिलेटेड, ए थ्री भी ट्रैफिक से रिलेटेड, यानी पूरी तरह से ऑपरेशन से रिलेटेड जो भी post है वो ए वन से ए टू ए थ्री तक होता है। बी वन में आपका Technician का कैटेगरी शुरू होता है और भी कैटेगरी शुरू होता है जो आपकी टिकटिंग वगैरह रिलेटेड है, और C three C one workshop या रिलेटेड जो भी जॉब होता है उसमें होता है, प्लस टिकट काउंटर वगैरह में सी थ्री होता है। तो चलिए हम परफॉर्मा की बात करते हैं, जो अंदर की बातें हैं। तो सबसे पहले देखिएगा यहाँ पे आपका है फिजिकल Examination. जनरल Examination में है आपकी गुड स्टेटस है, जनरल Examination फेयर पुअर क्या है, न्यूट्रिशन कैसा है, आपकी खान पान कैसा है, आप मोटे पतले एब्सोल्यूट एवरेज जो भी है, इसके बारे में doctor एक जनरल एस्पेक्ट आपका लिखेगा। तो लोग कहते हैं कि इसमें क्या क्या हो सकता है, तो देख लीजिए सारा चीज़ें आपके सामने है। फिजिकल Examination यानी देखने से ही पता चल जाता है किस Candidate का कितना गुड है, और doctor स्पेशलिस्ट होते हैं वो देख के ही समझ जाते हैं कि कितनी परसेंटेज ये Candidate fit है। उसके बाद दूसरा आपके पास है हाइट। हाइट के लिए आपको शू हटाना पड़ेगा, बिना जूते की हाइट नापी जाएगी। आपकी वेट भी उसी तरह से बिना जूता का ही नापा जाएगा जैसे ही आप इंटर करेंगे, और ये रिकॉर्ड में डाल दिया जाएगा। हाइट और वेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पैटर्न पैटर्न नहीं है, क्योंकि ये नॉन गजटेड का है। गजटेड वाले में इसमें बहुत ज़रूरी होता है, उनका मेजरमेंट में हाइट कुछ मेजरमेंट माना गया है, यहाँ आपको कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद any change of recent change in हाई आपका वेट और टेम्परेचर, ये दोनों कॉलम ये पूरी तरह से भरा जाएगा। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं होता, ऐसा नहीं आप जो Candidate कहते हैं कि मेरा वज़न एक सौ सौ के जी है तो सौ के जी है तो आपका ये जनरल एस्पेक्ट में ही देखने से पता चल जाता है कि आपकी जनरल एस्पेक्ट हेल्थ अच्छा है या ख़राब है। अगर सौ के जी है तो ग्रुप डी में आप कम से कम एक हज़ार मीटर वाला दौड़ तो नहीं पास किए होंगे, ये भी एक कंडीशन है। एक हज़ार मीटर और एक किलोमीटर की दौड़ जो थी बहुत Candidate फेल हुए हैं, तो वहाँ पे मान सकते हैं ये कंडीशन नहीं होगा। फिर भी हमारा कंसेप्ट है कि एक गुड रेलवे यही देखता है कि एक व्यक्ति इस काम के लिए सूटेबल है या नहीं सूटेबल है। अगर ज़्यादा दिक्कत होगा तो जनरल एस्पेक्ट में ही doctor लिख देगा, नहीं होगा तो आपको आगे के प्रोसेस चलते हैं। तो आगे के प्रोसेस में आपका चेस्ट के लिए है। चेस्ट जनरली हर बार देखा भी जाता है, नहीं भी देखा जा सकता है। इसमें दोनों फुल एक्सपेंशन और सिकुड़ा हुआ दोनों नॉर्मल हालत में और बड़ा हो बढ़े हुए हालत में हवा फुलाने के बाद भी टेस्ट किया जा सकता है, लेकिन ये कोई नेसेसरी नहीं है। कई जगह गुड आपकी हेल्थ अच्छी देख के भी ये छोड़ दिया जाता है, क्योंकि एग्जीक्यूटिव जितने भी post A and B gazetted post है उसमें ये ज़रूरी है। तो यहाँ पे आपको नॉन गजेटेड में कोई ज़रूरी नहीं, इम्पोर्टेंट नहीं है। फिर भी अगर टेस्ट भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये मेजरमेंट आपकी बेनिफिशियली और डायरेक्ट आपकी Medical Test में नहीं आता। उसके बाद अगला टेस्ट है स्किन के रिगार्डिंग। इसी में स्किन क्या है, कोई एक स्किन पे डिजिट तो नहीं है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है आपकी चमड़े पे। तो ये सारे चीज़ें देखते हैं कि जनरल एस्पेक्ट क्या है, एक ह्यूमन गुड कंडीशन में रहता है तो उसकी स्टेटस क्या होती है उसके बारे में। उसके बाद आपका आएगा तीसरे पॉइंट पे आइए। तो तीसरे पॉइंट हमारे अगले स्लाइड में है। तो तीसरे पॉइंट हमारा यहाँ यहाँ पॉइंट नंबर एक बार देख लें। हम अभी तक हम चले थे दूसरे फिजिकल और चेस्ट साइड पे। उसके बाद हम आएंगे अगले पॉइंट पे आपकी आई साइड में। जो आई साइड है बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट रेलवे का जॉब में है। तो यहाँ पे देखिए क्या क्या है, यानी बीमारी यानी कोई डिजिट है क्या आंख में, यस रहेगा तो यस, नो रहेगा तो नो यहाँ पे भरा जाएगा और जनरली ये कंडीशन नो ही भरा जाएगा। उसके बाद night blindness, night vision test करते हैं तो नाइट में आपकी ब्लाइंडनेस है क्या। उसके बाद defect of colour vision, colour blindness में भी कोई प्रॉब्लम है क्या, फील्ड विजन में कोई प्रॉब्लम है क्या, विजुअल एक्चुअलिटी में क्या है, ये सारा पांचों पॉइंट आई साइड का लिखा जाएगा। उसके बाद भी आई साइड में और भी है, ये तो जनरल एस्पेक्ट है, उसके अलावा आपकी विजन भी है। तो विजन में देखिए यहाँ पे है स्ट्रेंथ ऑफ ग्लास, और यहाँ ग्लास के साथ और नेकेड।
जिस Medical का जो पैरामीटर होगा उसके साथ भरा जाएगा। कुछ में ग्लास अलाउ है, जैसे आपका B one, B two, B three में अलाउ है, ए टू, ए थ्री में भी अलाउ है, ए वन में छोड़ के अलाउ नहीं है। तो इसके लिए यहाँ भरा जाएगा और इसके लिए यहाँ भरा जाएगा। उसके लिए तीन चीज़ें देखिए, एस पी एच, सिलेंडर, एक्सिस, तीनों चीज़ भरा जाएगा। ये डॉक्टरी टर्म है। उसके बाद डिस्टेंस विजन में राइट आई और लेफ्ट आई, यहाँ ग्लास के साथ, यहाँ विदाउट ग्लास के साथ, और फाइनल यहाँ सिक्स बाई सिक्स या क्या है जो भी रहेगा सारा स्टेटस। उसके बाद नियर विजन में पहले दूर की विजन सिक्स बाई सिक्स वाला और नीचे भी zero point six, zero point six वाला विजन राइट और लेफ्ट आई का, यहाँ पे doctor का रिमार्क आ जाएगा, यहाँ पे doctor भरा जाएगा। उसके बाद पांचवा नंबर पर है ईयर का इंस्पेक्शन। कान में कोई प्रॉब्लम है, राइट में, हीरिंग में या लेफ्ट ईयर में, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे रिमार्क आएगा और चेक होगा कि क्या स्टेटस है। उसके बाद फाइनली ग्लैंड वगैरह में कोई भी अगर शरीर का थायराइड वगैरह है, कोई प्रॉब्लम अगर आइडेंटिफाई होता है उसको भी नोट यहाँ होगा। कंडीशन ऑफ टीथ, दांत के बारे में कुछ लोग पूछते हैं कि दांत कैसी होनी चाहिए, तो दांत एक नॉर्मल होनी चाहिए। कोई लोग कहते हैं पान गुटखा खाता हूँ क्या होगा, तो देखिए पान गुटखा तो ऐसे नॉर्मल एक्सपेक्ट करता है कि नहीं होना चाहिए, लेकिन ऐसा ना हो कि देखने में ही कोई बता दे कि ये जॉब के गुड कंडीशन से बैड कंडीशन में जा रहा है, तब दिक्कत होगा। तो गुड एस्पेक्ट आप रखें, अगर खाते हैं तो साफ सुफ करके जाएं और अच्छे से बनाए रखें दांत को, कि ऐसा नहीं कि देखने में ही doctor को लगे कि ये बहुत ख़राब कंडीशन है। तो जनरल एस्पेक्ट माइनर हो सकता है। कुछ लोगों का रहता है कि दांत में हमारा फीलिंग किया हुआ है, यानी दांत में कहीं कट गया था या टूट गया था, उस जगह पे फीलिंग किया हुआ होता है। कई लोग गोल्ड कराते हैं, कई लोग कुछ अलग-अलग मटेरियल कराते हैं। तो ये गुड एस्पेक्ट ऑफ फीलिंग एक नॉर्मल दांत का फेनोमेना है। अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ है तो आप गुड फीलिंग करा हुआ है, अच्छा से है, लुकिंग अच्छा है, तो ये अच्छा माना जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद अगले पास है हमारे रिस्पिरेटरी, अपना सांस लेने से संबंधित सिस्टम में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, इसके लिए एबनॉर्मेलिटी रिस्पिरेशन का चेक होगा और ऑर्गन का भी चेक होगा। हो सकता है एक सरे आगे आएगा, एक सरे हम भी देखेंगे। उसके रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम अगर doctor को लगता है तो वो doctor उसके रिगार्डिंग अलग से इंडिविजुअल टेस्ट भी इसके अलावा करा सकता है। ध्यान दीजिएगा, किसी की साँसें फूल रही है, किसी की कुछ प्रॉब्लम है, तो सारा के लिए एडिशनल Medical के लिए भेज दिया जाता है कि ये टेस्ट आप करवाना है तभी आपको आगे की प्रोसेस होगी। उसके बाद आपका है अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको एक्सप्लेन करना है doctor को, पूरा लिखेगा कि क्या प्रॉब्लम है, किस ऑर्गन में प्रॉब्लम है, किस टाइप के प्रॉब्लम है, उसको एक्सप्लेन करेगा। अगर नहीं है तो नील आ जाएगा, आपका कोई ज़रूरत ही नहीं है। उसके बाद अगले पॉइंट में जाएंगे, हमारे पास अगला पॉइंट है आपका सर्कुलेशन सिस्टम, यानी ब्लड का सिस्टम का। तो ब्लड में सबसे पहले आप देखिए हार्ट है, एनी ऑर्गेनिक लीजियंस, फिर उसके बाद रेस्ट एंड स्टैंडिंग दोनों के बारे में आपको यहाँ पे दिखाएगा। उसके बाद आफ्टर होपिंग 25 मिनट और टाइम से सब अलग अलग है। हार्ट का बीट रेट नापना, बहुत सारी चीज़ें टेस्ट होगा इससे सर्कुलेटिंग सिस्टम में। उसके बाद दूसरा में मिनट आफ्टर होपिंग हो, आप पहले में है, पहले बिफोर आफ्टर सब टोटल तरह के डॉक्टर जैसे चाहेगा वैसे करेगा। उसके बाद उसी में आपका ब्लड प्रेशर का सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दोनों के लिए यहाँ पे मेजर करके लिख दिया जाएगा। ऐसा नहीं नॉर्मल आपका होना चाहिए अस्सी एक सौ बीस इस वाले रेंज में, थोड़ी बहुत आगे पीछे चल जाता है। यहाँ पे अगर अस्सी के जगह पे पचहत्तर, एक सौ बीस, पच्चीस, बीस है तो ठीक है। अगर इधर एक सौ बीस के जगह पे एक सौ तीस भी आता है तो कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ पैंतीस चालीस तक भी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है। लेकिन आउट ऑफ रेंज कई का आता है एक सौ पचास, एक सौ साठ, वहाँ दिक्कत हो जाती है लोगों को। और वहाँ रिमार्क में यहाँ डॉक्टर लिख सकता है कि टेम्प्रोरी स्पीड है या कोई प्रॉब्लम है। तो अस्सी एक सौ बीस के एवरेज में आपको सही आसपास होना चाहिए, तो ये भी एक ज़रूरी है। उसके बाद आपका है फिर से टेस्ट आता है एब्डोमेन का, और उसके बाद ग्रीड का, हर्निया का और टेंडी देखिए टेंडेंस डरनेस का। तो देखिए हर्निया बहुत लोगों पूछते हैं, तो हर्निया बीमारी है और हर्निया अगर सही हो चुका है, पाइल अगर सही हो चुका है तो इस बीमारी को माना जाता है कि अच्छा हो गया है, यानी पहले बीमारी था अभी ठीक हो गया, तो डॉक्टर की तरफ से यही रिमार्क आएगा कि आप अभी स्टेटस नॉर्मल है। लेकिन अगर स्टेटस में कोई प्रॉब्लम है तो डॉक्टर वहाँ पे राइट कर देगा कि अभी प्रॉब्लम है। उसी तरह आपकी सारी ये सारे टेस्ट हैं, इनके बारे में भी डिटेल लिखा जाएगा। उसके बाद पार्ट बी में ही के ही अगला पॉइंट सी है, जिसमें आपको लिखा हुआ है लीवर से रिलेटेड, स्प्लीन, ये तीनों में कोई प्रॉब्लम है क्या, तो हो सकता है ये टेस्ट स्किप भी कर दिया जाए। अगर आपकी हेल्थ गुड लग रही है तो ये टेस्ट कोई ज़रूरी नहीं है कि लिया ही जाए, अगर नहीं लगता है तो ये टिक मार्क करके डॉक्टर यस यस करके आगे बढ़ा देगा। उसके बाद अगला है आपका किडनी ट्यूमर, किडनी में कोई ट्यूमर है क्या, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि kidney K F T kidney function test हो ही आपका, कोई ज़रूरी नहीं है कि किडनी का एक्सरे आपका हो ही, लेकिन हो भी सकता है, ये ध्यान रखिएगा। क्योंकि रेलवे का जो मेडिकल डॉक्टर जो अगर डिमांड करता है, उन्हें लगता है कि अगर ज़रूरत है तो किया जा सकता है। उसके बाद आपके पास हीमो एक अलग टाइप की ये बीमारी है, हीमोथोरेटाइसिस, और ये सारा का टेस्ट यहाँ तक आपका सर्कुलर सिस्टम का है, किसमें आपकी सर्कुलेटरी सिस्टम ब्लड से रिलेटेड। इधर आपने देखा था आई से रिलेटेड था, और नीचे की तरफ देखा आपने यहाँ पे आपकी सांस से रिलेटेड जो भी था उसके बारे में था, कुछ ऑर्गन के बारे में भी था। अब आता है अगले नंबर पे आपके नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम यानी आपकी न्यूट्रॉन्स, न्यूरोलॉजी का सिस्टम। तो नर्वस सिस्टम में भी देखिए, नर्वस सिस्टम में आपका क्या है, नर्वस सिस्टम में आपका नर्वस और मेंटल स्टेटस या नर्वियस सिस्टम के बारे में है। तो जनरली ये नॉर्मल ही होता है, ये कैंडिडेट एग्जाम पास करके जाए, सारी चीज़ करके जाता है तो नॉर्मल ही होता है। उसके बाद ये आपका उनके लिए है, कुछ लोग डिसेबिलिटी या P W B D candidate होते हैं, उनका भी यहाँ पे है। यूरिन सिस्टम के लिए अलग से यहाँ दिया हुआ है, आपका यूरिन में क्या-क्या हो सकता है, यानी आपके मूत्र में क्या-क्या पाया जाता है और क्या लेवल है, ये टेस्ट किया जाता है। तो इसमें देखिए फिजिकल कैसा कलर है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा येलो है, ये भी एक टेस्ट है। उसके बाद एल्ब्यूमिन और स्पेशल कुछ भी अगर पाया जाता है तो इसके बाद शुगर, कास्ट और सेल्स, ये सारे टेस्ट यूरिन टेस्ट का एक स्पेशल डॉक्टर का पैमाना है, ये टेस्ट किया जाएगा। जो लेवल रहेगा यहाँ पे आपका मार्क हो के जाएगा। उसके बाद फाइनली तेरह नंबर पे देखिए आपका एक्सरे होगा। किसके लिए? चेस्ट के लिए। चेस्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये एक्सरे इम्पोर्टेंट है तो इसको बी बी आई लिख लीजिएगा। और यूरिन इम्पोर्टेंट है, बी बी आई होगा। किसी भी कंडीशन में इसको स्किप नहीं किया जाएगा। आपका यूरिन टेस्ट का, एक्सरे टेस्ट का ये होगा ही होगा, इसके लिए कोई एक्सक्यूज नहीं होता है डॉक्टर के पास भी, और ये जनरल रूटीन वर्क है। उसके बाद आप पंद्रह नंबर दे देखिए, any health condition likely to render, doctor कहीं हेल्थ कंडीशन रिपोर्ट करता है तो उसको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद कह रहा है कि क्यों ऐसा होगा, जब उसकी ड्यूटी में के डिस्चार्ज करने में कोई प्रॉब्लम होगी क्या, अगर इस बीमारी है तो इसमें रहते हुए भी वो काम कर सकता है या नहीं कर सकता है। तो कुछ लोग कहते हैं ना मेरा माइनर प्रॉब्लम है, डॉक्टर फिट कर सकता है क्या, तो ये डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करता है, वो जजमेंट करता है कि इससे ड्यूटी आपका इफेक्टिव होगा या नहीं होगा, यानी आपकी प्रॉब्लम है उससे आपको काम करने में दिक्कत होगी या नहीं होगी। अगर दिक्कत नहीं होगी तो आपको कोई फिट दे दिया जाएगा। अगर उससे अनुमान लगता है कि आपकी काम पे, वर्क पे असर पड़ेगा, यानी आपको काम करते वक्त उसकी तकलीफ होगी, तो अनफिट या टेम्प्रोरी अनफिट में जाएगा। उसके बाद आप सोलह नंबर देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है which service has be candidate been examined and found, खाली खाली का स्थान qualify for efficient and continuous discharge. तो यहाँ पे आपको फाइनल कंडीशन लिखा जाएगा कि आपका candidate has been examined and found, क्या फाउंड, fit, not unfit वगैरह वगैरह वगैरह, respect for qualify candidate efficient continuous discharge यहाँ पे लिखा जाएगा। अब यहाँ तक तो ये डॉक्टर का काम समाप्त हो जाता है। डॉक्टर इतनी रिपोर्ट बना के आगे बोर्ड ऑफ Medical को भेज देगा। एक बोर्ड होती है, वो Medical का उसके मेंबर और चेयरमैन होते हैं। तो doctor यहाँ तक सारी रिपोर्टें जो उन्होंने देखा, जो उन्होंने पाया, सारा कहाँ तक कॉलम 16 तक भर के दे देंगे। और जो not applicable not test होगा उसमें एन ए लिख के जाएगा, not applicable for this post. समझ गए होंगे, सारी कंडीशन क्लियर हो गई। अब इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आप फिट है नहीं फिट है आगे डिसाइड कौन करेगा, तो यहाँ पे डिसाइड 17 नंबर पे आएगा। यहाँ तक हो गया, फिट unfit वाला क्लियर हो गया। उसके बाद यहाँ पे आएगा is condition fit for field service, field में जॉब करने के लिए यानी Railway का स्टेशन ट्रैक करने के लिए फिट है या नहीं है, यहाँ पे लिखना है यस या नो यहाँ तक। उसके बाद मैं doctor की काम यहाँ समाप्त करूँगा क्योंकि मैं थोड़ा पहले बोल दिया। अब यहाँ तक समाप्त हो गया doctor का काम। उसके बाद इसको वेरीफाई चेयरमैन करेंगे, उसके जितने मेंबर हैं वो वेरीफाई करेंगे उस किसके Medical कमेटी का जितने भी हैं वो इसको एक सिग्नेचर करेंगे कि ये जो ऊपर का रिपोर्ट है उसका एग्जामिन किया गया और एग्जामिन करने के बाद फाइनल कंडीशन जो हमने शुरू में दिखाया था, the board should be record their finding under one the following three category. यहाँ जो लिख गया वही आपकी लकीर है, वही आपको जॉब में एंट्री है। अगर यहाँ पे आपको फिट टाइप हो गया, लिख दिया गया जॉब फॉर फिट, यानी आपके लिए इम्पैनलमेंट का रास्ता, इम्पैनलमेंट का रास्ता खुल गया, यानी जॉब का रास्ता खुल गया। अगर unfit लिख दिया गया तो आपके लिए रास्ता ब्लॉक हो गया। अगर टेम्प्रोरी unfit और टेम्प्रोरी unfit है तो इसके लिए एक चांस और मिलेगा, वंस अगेन Medical Test होगा, आपका दोबारा Medical Test होगा। कितना टाइम लगेगा ये Railway डिसाइड करेगा। तो समझ गए तीनों पॉइंट का मतलब ये था Railway डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद Medical Examination, और Medical Examination में क्या क्या मेन रिमार्क पॉइंट है, कहाँ पे फोकस होता है Railway को, किस पॉइंट को ज़्यादा देखना है। तो तीन चीज़ें आपने देखना, आपका एक्सरे बहुत इंपॉर्टेंट है, यूरिन रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, फिजिकल स्टेटस आपकी चेक होगी क्या है, कोई डिजिट तो नहीं है, ये बहुत ज़रूरी है। और चौथा इम्पोर्टेंट है आपकी आई, आई से रिलेटेड टेस्ट। ये चारों पॉइंट को अलग-अलग तरीके से जितनी ज़रूरत होगा Railway टेस्ट कर सकता है, क्योंकि आपको जॉब में रखने के लिए 60 साल तक का आपका रिश्ता और Railway के साथ रिश्ता है। जितना आप फिट हैं तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर माइनर प्रॉब्लम भी है तभी घबराने की ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर कोई मेजर प्रॉब्लम है तो उसके लिए आपको थोड़ी सी सुधार करके जाना है। तो नॉर्मली हम मानते हैं कि 14 से 30 साल, 18 से 30 साल के Candidate में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती, प्रॉब्लम तो एज के साथ क्रिएट होता है। तो हम चाहते हैं कि सभी लोग आपस में जब Medical देने जाए तो निडर होकर जाएं और बस जस्ट होप करें कि फिट उनके रिमार्क में लिखे। Thank you, धन्यवाद।